तो बाइलो फ्रेज्ट वेल्कम बैक टो माएन अधर ब्लोग तो फैंड्स आज जाना है हमें मेरे बेटे के स्कूल इसकी है पीटीम तो मैं अाध्व के रेडी हो चुकी हूँ, बच्चे रेडी हो रहे हैं, बस चलते हैं आज इसके एसके इसके स्कूल को विजिट तो फाइनली गाइस हम पहुँच गए थे मेरे बेटे के स्कूल और देख सकते हैं यहाँ पे इसके स्कूल के पास बहुत ही कुपसूरत सा एक मंदिर है और यहाँ पर आप देखिए कार इतनी नमतर एक किलो मीटर दूर से पारकिंग जो है वो मिलती है इसलिए हमारा मेन मोटो था बाइक से आने का क्योंकि कार पारकिंग बड़ी मुश्कल से मिलती है और बहुत ही ज़्यादा दूर मिलती है तो बस अब हम एंटर हो गए थे इसके स्कूल में और फ्रेंट्स देख सकते हैं कितना ज़्यादा बड़ा एंड कितना ज़्यादा स्पेशियस स्कूल है इसका इसका स्कूल यहां के टॉप फाइव स्कूल में से है और यह इसकी सीनियर बिल्डिंग है और इसके लैप साइड में जाने पर हमें यहां इसकी प्राइमरी बिल्डिंग मिलेगी तो बस अभी हम जा रहे हैं इसके प्राइमरी बिल्डिंग में इसका PTM attend करने के लिए तो guys हम बहुत चुके थे primary building में और बस यहाँ से अब जब हम enter होते हैं तो अंदर जाके ना इसका school बहुती ज़ादा बड़ा है तो बस यहाँ से हम इसकी classroom में जाने वाले हैं और बस मेरा बेटा अपनी classroom में हमको लेके गया हमने यहाँ पे उसकी PTM attend की और PTM attend करने के बाद हम इसकी किसी दूसरी subject teacher से मिलने गए और इसकी बाद बस result लेके हम निकल रहे थे school से बाहर तो guys जो PTM था बहुत ही अच्छा रहा result बहुत अच्छा रहा में चीज result होती है जब हम अपने बच्चों को इतने बड़े schools में पढ़ाते हैं इतनी ज़्यादा fees देते हैं तो जब result बहुत अच्छा आता है तो सच में बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है किसी भी parents को तो बस यहाँ से हम result लेके निकल आये थे साथ में यहाँ पर मेरे बेटे के बहुत सारे दोस्त मिले थे जो जिनसे हम बाते करते हुए और मिलते हुए बस होता है ना यार कि ना बच्चे जब मिलते हैं तो अपना results discuss करते हैं एक दूसरे से बाते करते हैं थोड़ा सा time ले ले लेते हैं बस इन सब चीजों से मिलते मिलाते हम आ गए थे अपनी बाइक के पास और हम निकल रहे थे अपने घर वापस बेटे का result बहुत अच्छा था बेटा बहुत ज़्यादा खुश था बस हम चाह रहे थे अब अपने घर वापस ब्लॉक को यहें एंट करूंगे अगर आपको यह ब्लॉक दरा भी अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक शेयर एंट सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना पर